प्यारे बच्चों, आज हम midline असेसमेंट 2021-22 के प्रोजेक्ट कार्य को class 5 का इंग्लिश विषय का यहाँ पर हल करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक निवेदन है, इस वीडियो के नीचे में एक सब्सक्राइब बटन है जो लाल रंग का है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को में ऑल को सेलेक्ट करें। इससे क्या होगा, जब जब भी मैं नया वीडियो बनाऊंगा ये आप, आपके पास स्वतः ही नोटिफिकेशन के माध्यम से आपके पास पहुंच जाएगा और आपको किसी प्रकार का ढूंढने की आवश्यकता नहीं है, सीधे आपके मोबाइल में यह चला जाएगा। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। इसमें आपको प्रश्न दिया गया है, तीन प्रश्न दिया गया है आपको। इन तीन प्रश्न में से आपको दो प्रश्न आपको हल करने होंगे, जिसमें आपको प्रत्येक प्रश्न में पाँच अंक प्राप्त होंगे। इस इस प्रकार यह दस अंक का project work है और इसको आपको पूर्ण करना है और अपने प्रधान पाठक या अपने संबंधित शिक्षक के पास इसको जमा करना है। तो आइए पहला प्रश्न देखते हैं। Draw a picture of your family and write three lines about each member, share it with your class. इसमें कहा गया है अपने परिवार का चित्र बनाइए और परिवार के प्रत्येक सदस्य के बारे में तीन पंक्ति लिखिए, अर्थात तीन लाइन लिखना है और अपनी कक्षा के साथ साझा करें। तो आइए देखते हैं कि इसको किस प्रकार से बनाना है। यहाँ पर मैं अपने फैमिली का जो चित्र है उसको क्या करना होगा, सभी को आप एक साथ ऊपर में बना सकते हैं। यहाँ पर मैं अलग-अलग बना दिया हूँ, तो अलग-अलग नहीं बनाना है और इसको एक साथ बना सकते हैं या आप इसी प्रकार से बना सकते हैं। आप जैसा आप समझें उसी प्रकार बनाइए। तो सबसे पहले मैं कॉलम बनाया हूँ सीरियल नंबर मतलब क्रमांक, दूसरा है रिलेशन विथ मेंबर, उसके साथ आपका क्या संबंध है। उसके बाद पिक्चर ऑफ my family, उसमें पिक्चर बनाना है अपने फैमिली का। अबाउट my family, family के बारे में यहाँ पर लिखना है। तो सबसे पहले मैं लिखा हूँ फादर के बारे में, तो यहाँ पर आप फादर का चित्र बना सकते हैं अपना। और उसके पश्चात यहाँ पर अबाउट my family, family के बारे में यहाँ पर लिख सकते हैं। तो पहला है my father's name is, वहाँ पर अपने पिताजी का नाम लिखना है, जो डैश डैश दिया गया है वहाँ पर अपना पिताजी का नाम लिखना है। उसके पश्चात दूसरा है my father is a farmer, मेरे पिताजी एक किसान हैं। उसके बाद तीसरा है my father is a good man, यहाँ पर ए और लिखना पड़ेगा, इस और गुड के बीच में ए लिखना पड़ेगा, ए गुड मैन, मेरे पिताजी बहुत अच्छे आदमी है। इस तरह से ये अपने पिताजी के बारे में हो गया। दूसरा है मदर के बारे में लिखना है और यहाँ पर मदर लिखना है। उसके पश्चात यहाँ अपने मम्मी का चित्र बनाना है, या तो आप पहले से बना लिए हैं ऊपर में एक साथ तो यहाँ पर नहीं बनाना है, इस कॉलम को मत दीजिएगा। उसके पश्चात है माई मदर्स नेम इज़, यहाँ पर अपने मम्मी का नाम लिख लेना है। उसके पश्चात दूसरा है my mother is cook to food, मेरे मम्मी खाना बनाती है। और तीसरा है my mother is love to me, मेरी मम्मी है मुझसे प्यार करती है। उसके पश्चात तीसरा है सिस्टर, यहाँ पर अपने सिस्टर का चित्र बनाना है, या भाई है तो भाई का भी बना सकते हैं। और पहला है सिस्टर के बारे में, my sister is elder to me, अर्थात मेरे सिस्टर है, मेरी बहन है, मेरे से बड़ी है। दूसरा है she reads in class seventh, वह सातवीं में पढ़ती है। और आपका बहन या भाई है जो भी क्लास में पढ़ते हैं उसमें यहाँ पर लिख सकते हैं। तीसरा है she is topper of his class, मतलब वह है अपने कक्षा में टॉपर है, सबसे अच्छी है, ठीक है। उसके बाद चौथा है ब्रदर के बारे में, तो ये है ब्रदर का चित्र यहाँ पर बना सकते हैं। उसके पश्चात ब्रदर के बारे में माई ब्रदर नेम इज़, अपना ब्रदर का नाम लिख लेना है। और दूसरा में my brother is very cute boy, मेरी भाई है वो बहुत ही अच्छा लड़का है। उसके पश्चात तीसरा है he is smiley boys, वह एक स्माइली बॉय है। इस प्रकार से लिख सकते हैं। यदि आपके घर में ग्रैंडफादर है, ग्रैंड मदर है, दादा दादी, तो उसके बारे में यहाँ पर लिख सकते हैं और भी बढ़ा सकते हैं पाँच छः। और इस तरह से यह फैमिली का पहला प्रश्न है वो पूर्ण हो जाता है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, write ten lines about your school and speak before the class. इसमें करना ये है कि अपने स्कूल के बारे में दस लाइन लिखना है और अपने क्लास में बोलना है। तो पहला लिखा हूँ, my school name is government primary school. यहाँ पर अपना स्कूल का नाम लिखना है, गांव का नाम, जिस गांव में वह स्कूल है उसका नाम लिखना है। उसके पश्चात दूसरा है in my school is four teacher, मेरे स्कूल में चार शिक्षक है। तीसरा है my school है five room and one head master room, मेरे स्कूल में पांच रूम हैं, पांच कमरे हैं और एक हेडमास्टर रूम है। ऐसा आपका स्कूल में जितना रूम है उसको लिखेंगे और हेडमास्टर कक्षा है तो हेडमास्टर कक्षा लिखना है, अगर नहीं है तो नहीं लिखना है। उसके पश्चात चौथा है माई स्कूल है बिग प्लेग्राउंड, मेरे स्कूल में बहुत बड़ा क्या चीज़ है, प्लेग्राउंड है, खेल का मैदान है। पांचवा है my school has started ten A M to four P M, मेरा स्कूल है शुरू होता है दस बजे से लेकर चार बजे तक।
ठीक है। छठवा है in my school has co education, मेरा स्कूल है सह शिक्षक है, अर्थात मतलब लड़का और लड़कियाँ दोनों पढ़ती हैं। यदि नहीं पढ़ते तो यहाँ पर बॉयज़ लिखना है, बॉयज़ वाला होगा तो बॉयज़ और गर्ल्स होगा तो गर्ल्स। ये को एजुकेशन नहीं लिखना है, यहाँ बॉय एजुकेशन लिख सकते हो। सातवां, my school have hundred student, अर्थात इसमें मेरे स्कूल में सौ स्टूडेंट है। उसके पश्चात आठवां है in my school distribute of M D M in noon, मेरे स्कूल में दोपहर में मध्याह्न भोजन वितरित किया जाता है। उसके बाद पश्चात नौवां है my school has electricity fan and TV, मेरे स्कूल में इलेक्ट्रिक है, विद्युत है, बिजली है, फैंस है और टीवी है। दसवां यहाँ पर है my school has smart class, मेरा स्कूल स्मार्ट क्लास है। उसके पश्चात ये हो गया दूसरा। यदि आप पहला या दूसरा को नहीं बनाना चाहते दोनों में से एक को, तो आप तीसरा को बना सकते हैं। तो यहाँ पर तीसरा प्रश्न है bring a wrapper of any edible things, read and write five information, share it with your class. इसमें कहा जा रहा है एडिबल थिंग्स, एडिबल थिंग्स मतलब होता है खाद्य सामग्री, खाने की सामग्री, खाने की सामग्री का रेपर लाना है, उसका ऊपर में जो झिल्ली रहता है उसको लाना है और उसके बाद उस, उसमें पांच इन्फॉर्मेशन, पांच सूचना देखना है, उसमें जानकारी एकत्र करना है और उसको लिखना है पांच। आइए देखते हैं। यहाँ पर मैं कुरकुरे का रेपर लाया हूँ, तो इसको रेपर को देखना है और उसमें क्या-क्या जानकारी है उसको देखना है और यहाँ पर पांच लाइन लिखना है। तो पहला है this is a नमकीन, या साल्टी भी लिख सकते हैं नमकीन के जगह में, क्यों, क्योंकि यह कैसा है, साल्टी है, यह मतलब नमकीन है। दूसरा है it is made with dal, corn and rice, तो यह किससे बना है, दाल, कॉर्न और चावल से बना हुआ है। तीसरा है it is only thirty rupees, यह कितने रुपए है, तीस रुपए है। चौथा है it is weight one hundred seven point five grams, यह एक सौ सात दशमलव पाँच ग्राम है। और पांचवा है Kurkure is red yellow colour, Kurkure कौन से रंग का है, रेड और येलो कलर है। उसके पश्चात छठवां है Kurkure has manufacture date November 2021, अर्थात यह, अ, कब बना है, नवंबर में बना है 2021 में कुरकुरे है। इस तरह से इसमें मैं छः बनाया हूँ, आपको सिर्फ पाँच लिखने हैं और आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। धन्यवाद।